श्री राधे राधे। भारत भूमि में अनादिकाल से एक से एक महान योगी, एक से एक महान भगवत भक्त, एक से एक महान निष्काम कर्मयोगी, एक से एक महान ज्ञानी, एक से एक विलक्षण सिद्ध संत और तपस्वी हुए हैं। उनकी गिनती नहीं की जा सकती है। सतयुग, आदि सतयुग से लेकर के अथवा यूँ कहें कि अनादिकाल से आज तक न जाने कितने एक से एक अद्भुत विलक्षण संत हुए हैं। बड़े बड़े दीर्घजीवी, बहुत ही महान शक्तिशाली, यौगिक शक्ति, भक्ति शक्ति, आध्यात्मिक शक्ति वाले। कोई दीर्घजीवी हैं, कोई दीर्घ काल तक अपनी शक्ति को प्रत्यक्ष दिखलाने वाले, और कोई कई कई युगों तक रहने वाले, कोई कई कई चतुर्युग और कल्पों तक रहने वाले हुए हैं। कलयुग में ऐसे ही एक महान दीर्घजीवी, महान सिद्ध, महान योगी संत हुए जो आज भी हैं। और बताया जाता है कि उनकी उम्र अब इस समय 2000 वर्ष है। अभी भी वे जीवित हैं। अधिकतर हिमालय में रहते हैं। उनका नाम है महावतार बाबा। बहुत लोगों को उनका दर्शन प्राप्त हुआ है, इसलिए उनके ऊपर विश्वास किया जाता है। श्रद्धालु लोग तो उन लोगों के ऊपर भी विश्वास करते हैं जिनका दर्शन लोगों को जल्दी नहीं मिल पाता, लेकिन महावतार बाबा का दर्शन बहुत लोगों को मिला है। मैं आपको सुना चुका हूँ श्यामाचरण लाहिड़ी की चरितावली, जिसमें आपने सुना है कि वे एक सरकारी कर्मचारी थे और जब रानी खेत उनका ट्रांसफ़र हुआ था, वे पहाड़ घूमने के लिए जाते थे, हिमालय के शिखरों का दर्शन करते थे, जंगलों में घूमते थे। तो वहीं पर उनको एक सिद्ध योगी ने पुकारा था, श्यामाचरण श्यामाचरण मेरे पास आओ, मैंने ही तुमको बुलाया है। तो उन्होंने जा कर के वहाँ पर एक गुफा में जिन महापुरुष का दर्शन किया, जिन्होंने उनका पिछले जन्म का आसन और हवन कुंड आदि दिखलाया और न पहचानने पर जिन्होंने उनके सिर पर हाथ रख करके खोई हुई स्मृति को जागृत करके पिछले जन्म का सब दर्शन करा दिया, वही लाहिड़ी जी के पूज्य गुरुदेव थे महावतार बाबा। उनको दर्शन प्राप्त हुआ था और उन्होंने ही एक बार महाराज जी से पूछे बिना इस विश्वास पर कि वो मेरी बात मान लेंगे, अपने ऑफिस में उनको प्रकट करके अपने सहकर्मियों को दर्शन कराया था। यद्यपि उसके बाद महावतार बाबा ने कहा कि बेटा मुझे तुम इस तरह बुलाओगे तो मैं नहीं आऊँगा, जब मुझे समझ में आएगा कि तुम्हारा तुमको मेरी ज़रूरत है तब मैं प्रकट हुआ करूँगा। वो आज भी प्रकट होकर दर्शन देते हैं महावतार बाबा। और वो युक्तेश्वर नाम के लाहिड़ी जी के शिष्य थे, बहुत अच्छे सिद्ध योगी थे, उनको भी दर्शन दिए थे। और योगानंद जी नाम के एक संत हुए जो विदेशों तक जा कर के महावतार बाबा के उपदेश जो योग के संबंध में थे उनका प्रचार किया, जिसको कहा जाता है क्रिया कुंडलिनी योग। श्वास के द्वारा प्राण शक्ति का उसमें जागरण होता है और प्राण शक्ति के केंद्रित होने पर मन केंद्रित हो जाता है और मन केंद्रित होने के बाद उसकी विचित्र अपार शक्ति प्रकट होती है, जिसके अंदर जीव को सारी शक्तियाँ बहुत अधिक विकसित होकर प्राप्त होती हैं। ऐसे महाअवतार योगी थे। उस समय जब इन लोगों को दर्शन मिला था, उन्होंने यह अनुभव किया कि महाराज जी हमेशा के लिए रहने वाले हैं, अजर अमर हैं, इसलिए आप कह सकते हैं कि वो आज भी हैं। इतना सरल नहीं है कि को, कोई जब चाहे दर्शन कराए, इतना सरल तो नहीं है, लेकिन वो जिसके ऊपर कृपा करते हैं उसको दर्शन देते हैं, आज भी विराजमान है। उन्हीं के विषय में कुछ और बताना चाहता हूँ आपको। ये दक्षिण भारत में तमिलनाडु में अब से लगभग 2030 वर्ष पहले एक बहुत तपस्वी गृहस्थ के यहाँ जन्म लिए थे और जहाँ पर इनका जन्म हुआ था उस जगह का नाम है परांगपिट्टी, ये तमिलनाडु में है।
और बालक के अंदर दैवी संस्कार पहले से ही थे। छोटा बच्चा था, बिना माता के पूछे उसने घर में से एक फल लेकर के खा लिया। माता को लगा कि बच्चा बिगड़ रहा है और अनुशासन इसके अंदर जो होना चाहिए वो अब नहीं रहेगा, तो ये ज़्यादा ही चंचल हो जाएगा, तो जीवन में कुछ गहरी चीज़ें नहीं सीख पाएगा, न कोई विशेष उपलब्धि कर पाएगा, इसलिए इसको दंड होना चाहिए। तो माता ने बालक को दंडित किया, अपने बच्चे को दंडित किया। जो चोरी से फल खाया था उसके दंड के रूप में माता ने बच्चे के मुंह में एक कपड़ा ठूस दिया। जानबूझकर तो ऐसा नहीं किया था माता ने कि उसको ज़्यादा परेशानी हो जाए, लेकिन कपड़ा वो ज़्यादा ही अंदर ठूस दिया गया था अनजान में ही। तो बच्चे की दम फूलने लगा और ऐसा लगा बच्चे को कि उनके प्राण निकल जाएंगे। उस समय बालक का नाम था नागराज। यही महावतार बाबा बचपन में नागराज नाम से थे, उनका नाम नागराज था। और इनके मुंह में जब ठूस दिया कपड़ा माता ने जोर से, तो इन्हें लगा कि मृत्यु मेरी अब आ गई और मृत्यु का एकदम निकट अनुभव इनको प्राप्त हुआ और उसका ये प्रभाव इनके जीवन पर आया कि इन्हें संसार से वैराग्य हो गया और ये घर छोड़ करके चल पड़े और अकेले ही बालक जंगल पहाड़ में घूमता रहा। कुछ भीलों ने इनको चुरा लिया, अपहरण किया और कहीं किसी के हाथ बेच भी दिया। लेकिन जिसके हाथ बेचा था वो व्यक्ति दयालु था, वो निर्दयी व्यक्ति नहीं था। दयालु होने के कारण बालक के कष्ट को विचार करके उसको दया आ गई और उसने छोड़ दिया। फिर फिर इस जंगलों में भटकते रहे और इनको एक गुरु प्राप्त हुए जिनका नाम था बोगरनाथ। और बोगरनाथ ने कहा, बेटा तुम शास्त्रों का अध्ययन करो, तब तुमको तत्व का ज्ञान होगा। पिछले संस्कारों के अनुसार ही जीव गति करता है। इनके पिछले जन्म के संस्कार योग मार्ग के थे। योग मार्ग का तात्पर्य मेरा है अष्टांग योग का। यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि वाला जो योग है उसको अष्टांग योग कहा जाता है। तो पिछले जन्म का उनका यही संस्कार था, इसलिए इसी मार्ग पर चल पड़े। और इसके बाद लोमश ऋषि आदि दीर्घजीवी संतों की कृपा प्राप्त करते हुए फिर इनको ये ज्ञात हुआ कि अगस्त ऋषि को गुरु बनाओ। यद्यपि इनके गुरु बोगरनाथ जी थे, लेकिन बहुत संतों का दर्शन प्राप्त हुआ, सिद्ध पुरुषों का दर्शन प्राप्त हुआ, और फिर उनको ये ज्ञान हुआ कि अगस्त ऋषि को यदि गुरु बनाएंगे तो ये इस मार्ग में सर्वोत्कृष्ट स्थिति पर प्राप्त कर सकते हैं। और फिर अगस्त गुरु को गुरु बनाने के लिए इन्होंने निश्चय कर लिया। निश्चय पक्का था, उसी निश्चय के अनुसार इन्होंने वन में तपस्या करना शुरू कर दिया और महाराज अपने प्राणों का मोह छोड़ दिया। शरीर की मृत्यु हो जाएगी इस बात से भी नहीं डरे और बेहोश हो गए। बालक के रूप में थे नागराज, बालक बेहोश हो गया, जो बाद में महावतार बाबा बनते हैं। और जब ये बेहोश हो गए, इनके प्राण को बचाने के लिए अगस्त ऋषि प्रकट हो गए और उन्होंने इनके सिर पर हाथ फेरा और फिर होश में आ गए नागराज जी। फिर अगस्त जी ने ही इनको क्रिया कुंडलिनी योग सिखाया। भक्तों, ये क्रिया कुंडलिनी योग जो होता है ये एक प्रकार का प्राणायाम है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, प्राणायाम बहुत तरह के होते हैं और जितने भी प्राणायाम होते हैं वो श्वासों की गति पर नियंत्रण, नियमन, शासन करने से ही प्राणायाम बनते हैं। किस प्रकार से श्वास लेना है, किस प्रकार से छोड़ना है, कितनी देर रोकना है, कितनी देर में उसको धीरे धीरे या जल्दी जल्दी छोड़ना है, गति क्या होगी, इन सब का विवेक होना और उसके अनुसार अभ्यास करना, यही प्राणायाम की मुख्य बात होती है। इसी तरह से क्रिया कुंडलिनी योग में भी प्राणों का आयाम अर्थात प्राणों के ऊपर नियमन, नियंत्रण, संचालन करने से जो मेरुदंड में चक्र होते हैं वो सब के सब धीरे धीरे जागृत होते चले जाते हैं और कुंडलिनी जागरण हो जाता है। तो ये कुंडलिनी जागरण कराने वाला ये एक प्रकार का प्राणायाम है जिसको क्रिया कुंडलिनी योग कहा जाता है।
और अगस्त ऋषि तो संपूर्ण सामर्थ्यवान महापुरुष, भगवान शिव के ही साक्षात स्वरूप माने जाते हैं अगस्त्य जी। ये दक्षिण भारत में ही रहते हैं। इनको भगवान शंकर की आज्ञा से दक्षिण भारत में जाना पड़ा था। विंध्याचल पर्वत के ऊपर शासन करना था, क्योंकि विंध्याचल पर्वत प्रकृति के नियंत्रण से ऊपर उठता चला जा रहा था। तो शिव जी ने कहा, तुम दक्षिण में जाओ तो तुमको वो प्रणाम करेगा और फिर बोल देना, जब तक मैं लौट के नहीं आऊँ तब तक उठना नहीं। तो अगस्त्य जब दक्षिण जाने लगे तो विंध्याचल ने प्रणाम किया। तो उन्होंने कहा, बेटा मैं लौट के आऊँ तब तक ऐसे लेटे रहना। तो दक्षिण से लौट के अगस्त्य जी आए ही नहीं, इसलिए विंध्याचल लेटा ही रहा। उनके शासन को स्वीकार कर लिया, उनके आदेश को मान लिया। वही अगस्त्य जी महाराज जो शिव स्वरूप माने जाते हैं, संपूर्ण यौगिक शक्ति के निधान हैं, उन्होंने ही कृपा करके नागराज बालक को क्रिया कुंडलिनी योग पूर्ण रूप से प्रदान कर दिया और उनको क्रिया कुंडलिनी योग का सिद्ध योगी बना दिया। और ऐसा योगी बनाया कि जो अपनी आयु पर नियंत्रण प्राप्त कर लिया, जरा और मृत्यु दोनों को जीत लिया। अब वो महावतार बाबा कहलाया। और महावतार बाबा की उम्र शरीर को देखने से 20 वर्ष के लगभग की लगती है, और वो 2000 वर्ष पहले भी 20 वर्ष के थे और आज भी 20 वर्ष के ही शरीर वाले दिखलाई पड़ते हैं। फिर जब उनके गुरुदेव परम पूज्य अगस्त्य महाराज ने कह दिया कि बेटा अब तुम एक सिद्ध योगी हो चुके हो, अब तुम जा कर के उत्तराखंड में हिमालय पर रहो। तब गुरुदेव के आदेश अनुसार वो अल्मोड़ा में, हिमालय के ऊपर अल्मोड़ा में द्रोणगिरी के आसपास रहते हैं। कहते हैं कि वहाँ शिवालिका की पहाड़ी जो है उसमें उनका अपना सिद्ध आश्रम है, और वो सिद्ध आश्रम जो है उसमें बिना उनकी आज्ञा के कोई जा नहीं सकता है। वहाँ दैवी शक्ति संपन्न वो व्यक्ति जा सकता है जो उनकी कृपा प्राप्त किया हो। वहाँ उनके साथ और भी योगी लोग रहते हैं और उन योगियों के साथ ही वो वहाँ पर हिमालय के उस दिव्य क्षेत्र में, अल्मोड़ा के द्रोणगिर में, शिवालिका की पहाड़ी में एक अद्भुत दिव्य आश्रम जिसको सिद्धाश्रम मैंने बतलाया, कहीं ज्ञानगंज भी बताया जाता है, ज्ञानगंज कहीं बताया जाता है सिद्धाश्रम नाम है, लेकिन वहाँ नास्तिक और तार्किक व्यक्ति नहीं पहुँच सकता है। वही पहुँच सकता है जो विशेष रूप से पात्रता संपन्न हो और विनम्रता दीनता हो और शिष्यत्व जिसके अंदर हो, भाव हो समर्पण का, कृपा प्राप्त हो महावतार बाबा की, वही व्यक्ति वहाँ पहुँच सकता है। उनके अंदर जितनी शक्ति है उसको बताना असंभव है। एक बार वो कई अपने सिद्ध शिष्यों के साथ बैठे हुए थे, तो जलती हुई लकड़ियाँ सम्मुख थी, तीव्र ठंड का, लेकिन उनके ऊपर ठंड का असर नहीं पड़ता। फिर भी जो साधक शिष्य लोग थे उनके लिए लकड़ी जलाई गई थी और महावतार बाबा वहीं बैठे थे। तब तक उन्होंने जलती हुई एक लकड़ी उठा करके एक के कंधे पर जोर से मार दिया। तो और लोगों को समझ में नहीं आया कि महाराज जी तो बड़े ही कोमल, दयालु, कृपालु स्वभाव के हैं, आज इतनी मोटी जलती हुई लकड़ी इस शिष्य के कंधे पर क्यों मारी? कोई कोई मन में सोचने लगे गुरुदेव ये बता दें तो ठीक रहे। तो उन्होंने कहा तुम लोग चिंता मत करो, इसकी मृत्यु का योग था इस समय, मैंने इसकी मृत्यु को योग को इस समय इसी जलती हुई लकड़ी के द्वारा आघात करके भगाया। अब इसकी मृत्यु, जब इसकी मौत टल गई। फिर उन्होंने जो घाव हो गया था लकड़ी के प्रहार से और जलती हुई आग के प्रहार से, उस घाव पर अपना हाथ फेर दिया, सारा घाव सब जला हुआ और कटा हुआ सब ठीक हो गया। एक बार एक व्यक्ति आया महावतार बाबा के पास और वो बोला कि आप मुझे दीक्षा दे दीजिए महाराज जी, आप जरूर कृपा करिए करिए मेरे ऊपर, नहीं तो मैं इस पहाड़ पर से कूद कर आत्महत्या कर लूँगा। तो महावतार बाबा बोले कि ठीक है, कूद जा तू, जिस पहाड़ पर से कूदने तेरा मन कूद जा। तो बड़े ऊंचे पहाड़ पर से वो कूदा और मर गया। उसके बाद बाबा ने कहा, महावतार बाबा ने अपने शिष्यों से कि जाओ उसके मृतक शरीर को उठा ले आओ। तो वो लोग उसका मृतक शरीर उठा करके ले आए। तो बाबा ने उसके सिर के ऊपर हाथ फेर करके अपनी शक्ति का शक्तिपात किया और वो मुर्दा आदमी जिंदा हो गया। तब उन्होंने बताया कि बेटा मैं तुम्हारी परीक्षा ले रहा था कि तुम गुरु की सेवा में आए हो तो कितना शरणागत हो और कितना बलिदान कर सकते हो। बिना आत्म बलिदान किए किसी को विशेष कृपा नहीं मिल पाती है। अब मैं तुमको शिष्य बनाऊंगा। तब उन्होंने उसको शिष्य बना लिया। अब इस समय महावतार बाबा के कितने शिष्य हैं ये बताना असंभव है।
ये तो माना जाता है कि वे हिमालय में, अल्मोड़ा में, द्रोणगिरी पर, शिवालिका की पहाड़ी पर और भी जगह हिमालय पर ही अधिकतर रहते हैं। लेकिन वो एक ऐसे सर्वज्ञ और सर्वत्र विराजमान योगी हैं, योगियों के गुरु हैं कि वो जहाँ चाहें वहीं प्रकट हो सकते हैं। ऐसा नहीं कि हिमालय पर ही प्रकट होंगे और यहाँ नहीं प्रकट होंगे। अभी उनकी कृपा हो, उनकी इच्छा हो तो आप जहाँ विराजमान हैं वहीं आपके सम्मुख ही प्रकट हो सकते हैं। उनके प्रति आपकी श्रद्धा यदि बहुत सच्ची और श्रेष्ठ होगी तो आपके ही पास एक क्षण में प्रकट हो सकते हैं, लेकिन वो भक्ति होनी चाहिए। ऐसे महान सिद्ध योगी हैं महावतार बाबा। भक्तों, योग के लिए पात्रता आवश्यक होती है, तभी ऐसे महान सिद्ध योगी की कृपा प्राप्त होती है। हर व्यक्ति के अंदर ये पात्रता नहीं होती है। जिसके अंदर अष्टांग योग की पात्रता होगी उसकी ऊपर जरूर उनकी कृपा होगी, ये तो उसके अंदर शिष्यत्व जागृत होगा तो। अन्यथा आपको भक्ति मार्ग पर ही चलना चाहिए, क्योंकि भक्ति मार्ग पर सभी लोगों का आसानी से अधिकार हो जाता है। बस भक्ति मार्ग में केवल मोह कपट छल छिद्र न भावा, जैसा कि भगवान श्री राम जी ने कहा है मानस में, वो चाहिए। कपट नहीं हो, छल नहीं हो, सीधा सरल व्यक्ति हो, अंदर यदि उसके भाव है, प्रेम है, तो भक्ति मार्ग पर बहुत जल्दी सफल हो जाता है। क्योंकि प्रेम से बढ़ कर के कोई भक्ति नहीं होती है और प्रेम से बढ़ कर के कोई ऐसी साधना नहीं होती जिस पर प्रभु प्रसन्न होते हैं। गोपियों के विषय में आप लोगों ने सुना ही है कि गोपियों ने कोई योग नहीं किया था, तब भी कन्हैया उनके ऊपर एकदम रिझे हुए थे उनके प्रेम के कारण। तो यदि आप क्रिया योग, यदि आप क्रिया कुंडलिनी योग, यदि आप अष्टांग योग की साधना के लायक अपने को नहीं समझ पा रहे हैं, तो आपको भगवान की भक्ति में ही लगना चाहिए और भगवान से प्रेम करना चाहिए। उनसे प्रेम करने पर ही आपको अपने जीवन की सारी उपलब्धि, जो आध्यात्मिक उपलब्धि होती है, अर्थात प्रभु की भक्ति, प्रभु के चरणों का प्रेम प्राप्त हो जा, हो जाएगा। और यदि इसमें आप मनोयोग से, भाव से, प्रेम से लगे रहे तो निश्चित ही ठाकुर जी का अनुभव भी होने लग जाएगा। ठाकुर जी की कृपा, ठाकुर जी का अनुभव और ठाकुर जी की स्वयं उपलब्धि हो जाएगी। अर्थात आपके जीवन का लक्ष्य आपको प्राप्त हो जाएगा, भगवत प्राप्ति हो जाएगी। महापुरुष लोग जो होते हैं, जैसे मैंने महावतार बाबा की बात सुनाया आपको, ये कारक पुरुष होते हैं। ये सुपात्र को खोज लेते हैं और अपने आप उनके पास पहुंच जाते हैं। इसी तरह से भक्ति मार्ग में भी मीराबाई ने प्रकट होकर दीक्षा दिया, तुलसीदास जी ने प्रकट होकर दर्शन दिया, कबीरदास जी ने प्रकट होकर दर्शन दिया और बहुत सारे संत राम मंगलदास जी के सम्मुख प्रकट होकर दर्शन दिए और तमाम भक्तों को दर्शन दिए हैं, जिनकी चर्चा करने पर भी बहुत विस्तार हो जाएगा। तो मैं आपसे ये कहता हूँ कि यदि आपके अंदर अष्टांग योग की पात्रता होगी तो महावतार बाबा कृपा करेंगे, लेकिन यदि आपको लगता है कि पात्रता आपके अंदर नहीं है तो बहुत प्रेम से भगवान की भक्ति में लगे रहिए और भक्तों के माध्यम से प्रभु कृपा करेंगे और आप अपने मार्ग पर अग्रसर होते हुए भगवत भक्ति को प्राप्त कर लेंगे। श्री राधे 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 राधे।